हेलो फैंट्स मैं हूँ सालिव रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना ग्रीन गोर्ड गर्डन चैनल तो दोस्तों सामने जो यह आप कटिंग्स देख रहे हैं यह मेरी गोर्ड मतलब गैंदी की कटिंग्स हैं इनको मैं मतले प्रांट से लेकर आया हूं तो दोस्तों लगाने का फायदा कि ये होता है कि ये बहुत सारे मिक्स कालर भी होते हैं और इसके अलाबा, एक कलर के भी सीड उलते हैं तो हम उसको अच्छा रईन करते हैं कि इस पर कौन से इंगे और कितने मड़े साइज की अगयी क्योंकि दोस्तों जिस प्लाइन के हम प्रभा रहा होते हैं कि इस पर कौण से कलर्डर के पने व यह होते फूर आई है तो थे प्रेंट से आपके पास भी उलेडि पहले से ही मदर प्लांटे का तो आप कट works से ले सकते हैं उस प्लांट से अगर आपके पास गेंदे का मदल प्लांट नहीं है तो आप किसी भी नर्सरी से जा करके को इसी भी कलर की कटिंग्स ले आईए कटिंग्स लाने में आपको एक बात का यह ध्यान रखना है कि जैसे कि इस टाइम बरसात का मुसम चल रहा है तो कि जो ब्रांच होती हैं वहां से कुछ ब्रांच बे जो है रूट्स पहले से ही हवा में मौस्टर होने की वज़े से ग्रोथ श्टार्ट कर चुकी होती है अगर ऐसी कटिंग्स आप लगाते हैं तो बहुत भी जल्दी ग्रों होगी ओफेंड्स आप तीन से चार इंच तक क कटिंग ले सकते हैं इसके लाबाद चार से पांच इंच तक की भी कटिंग ले सकते हैं और दोस्तों जैसे की सामने आप देख पा रहा है मेरे पास जो कटिंग्स हैं वह चार और पांच इंच तक की हैं इसके लाबाद तीन से चार इंच तक की भी हैं तो दोस्तों आप ज जड़ा होगी कटिंग्स पर तो उनको मौस्ट्र की जोत पड़ेगी पानी की जोत पड़ेगी खाने की जोत पड़ेगी तो जो एक तो जिन सबस्तित कर दें तो पूरिक कर दें वो फैन्ट जब भी आप कटिंग को मदर प्लांट से काटें तो उस टाइम आपको कहंची या किसी भी तरह का दूसरा तूल यूज नहीं करना है आपको बिलेट की मदद से केंज को मदब प्रांट से काड़ना है क्योंकि काची से या दूसरे टूर्ससे काड़ने से इसकी जो सब्सक्राइब कर देखना होने में दिक्कत होती है क्यों लगा ने यह स्वाइल जो मैंने रेडी की है इसमें है 70% fine sand जो की river sand वे होता है और इसके लावा 20% मैंने नौर्वल गार्डेन की स्वाइल मिलाई है इसके लावा 10% मैंने बर्मी कंपोश मिलाया है बर्मी कंपोश इतनी है क्योंकि इसकी जो cutting है इस टाइम बहुत ही जल्दी अपनी र होल कर लिए हैं क्योंकि हम जब cuttings को पाड़नी देंगे तो पाड़नी ना रुक है और पाड़नी ड्रेन हो जाए इन होलों से तो इसलिए मैंने यह होल की है अब इन होलों को मैं एक टूटे वो पॉर्ट से कवर कर देता हूं जिससे कि हमारी जो मिट्टी है पाड़नी दे स्वाइल जाता होगी उसके स्वाइल के अंदर काफी देरता मोईसर मोजूद रहेगा इसलिए कटिंग आपकी सड़ सकती है तो इसलिए आप चार से छे इंच तब का कोट ले सकते हैं मैंने आप चार इंच की ट्रेली है तो चलिए अब हम इसमें स्वाइल जो हमने रिडी क種 हैं प्रेक्यारे थे जो हमने पहले गिरो की थी इसी ट्रे में क्टिंग उनका रिजर्ट भी देख लेते हैं कि sa यह वो cutting है जो मैंने पहले ही इस त्रे में ग्रो की थी और इनकी कापी अच्छी हैल्थ थी मतलब कापी अच्छे से इनकी growth श्टार्ड हो चुकी थी अब इनकी roots की growth भी देख लेते हैं कि इनकी roots कितनी अच्छे से grow कर पाईं तो friends cuttings को नकालने की वज़ा से मैंने पहले ही soil म पाने डाला हैं तो यह असान तरीक से बाहर आ जाएं तो दोस्तों हम किसी भी टूल की मदश्त से इन कट इंप को बाहर निकाल लेते हैं तो चलिए दोस्तों अभर रहे हैं तो मैं इसको नियुbstock काफी अच्छी से अपनी जो भी दोस्तों जो सामने पाणी है इसमें रख लीते हैं इसको जिस्से की इसने की हृट से मिट्टी हट आये प्रलिया तो जोस्तों यह हट चुकी है और जैसे कि आप देखने इसलिया यह कर्टिंग है इसलिया है और भनो के फॉल जोसे तरह हम सभी कटिंघ से स्वाइल हट को हटा लेते हैं तो friends सभी cuttings को मैंने स्वाइल से बाहर निकाल लिया है इनकी roots आप देखी रहे हैं कितने अच्छे से growth कर पाईं तो दोस्तों अब हम इनको दूसरे बड़े pot में shift कर देते हैं बड़े pot में लगा देते हैं तो चलिए अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो like share करना बिल्कुल न भूलें अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लिजिए जिसे की कोई भी वीडियो में upload करूं तो आप से न चूटे चैनलOS फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक आप अपना और अपने प्लान्ट का अच्छे से ख्यार रखिए फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए